अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे chocolatecake. ये बहुत ही यम्मी बनेगा क्योंकि आप सभी को chocolatecake सभी को बहुत पसंद होता है, मुझे भी पसंद है। जिसको भी पूछेंगे हर कहेगा कि हाँ उसे पसंद है, कोई भी मना नहीं करता। लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम बना रहे हैं या फिर आप बनाना चाहते हैं और नहीं बना पाते हैं तो आपको इस वीडियो से बहुत हेल्प मिलेगी। तो आप इसे पूरा देखिएगा एंड तक। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं केक। इसके लिए मैं यहाँ लूँगी वन फोर्थ कप ऑयल। आप इसकी जगह बटर भी यूज़ कर सकते हैं। वन कप लिए मैंने पाउडर शुगर और इसमें ऐड कर देंगे दो अंडे। आप चाहें तो सिर्फ अंडे का वाइट पार्ट यूज़ कीजिएगा और योग जो इसकी येलो पार्ट है वो आप निकाल भी सकते हैं। मैं इसमें पूरा यूज़ कर रही हूँ और वन टीस्पून डाल देंगे इसमें हम वनीला एसेंस। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और इतनी अच्छी तरह से मिक्स करना है कि इसमें बिल्कुल भी एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए। बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम मैदा। मैदा हम डायरेक्ट नहीं डालेंगे, मैदा को हम छान कर डालना है। तो मैं इसमें यूज़ करूँगी डेढ़ कप मैदा। अभी मैंने वन कप लिया है। इसको अच्छे से छान लेंगे। उसके बाद में मैं आधा कप और लूँगी, उसको भी छान लेंगे। अगर हम बिना छान के यूज़ करेंगे तो हमारे जो बैटर बनेगा उसमें बहुत सारे लम्स रहेंगे और अगर केक के अंदर लम्स होंगे तो केक अच्छा नहीं बनेगा। आप देख सकते हैं मैंने डेढ़ कप मैदा ले ली है, वन टीस्पून डाला baking powder, one fourth teaspoon डाला है बेकिंग सोडा और मैंने मैं लिया है फाइव टीस्पून कोको पाउडर। अगर आप ज़्यादा चॉकलेटी फ्लेवर चाहते हैं तो आप इसमें बढ़ा सकते हैं कोको पाउडर। मैंने ये वेकफील्ड का यूज़ किया है। तो देखिए फाइव टीस्पून मैंने डाल लिया है। अब इन सब चीज़ों को भी छान कर डालेंगे, डायरेक्ट ऐसे ही नहीं डालेंगे। तो मैंने ये सारी चीज़ छान ली है और आप देख सकते हैं छानने के बाद कितने सारे लम्स दिख रहे हैं। तो इसको मैं चम्मच से अच्छे से स्ट्रेन कर लूँगी। इसीलिए हमें छान कर यूज़ करते हैं ताकि कोई भी लम्स ना रहे। तो अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हमें एक ही तरफ मिक्स करना है, उल्टा सीधा बिल्कुल भी मिक्स नहीं करेंगे। अभी हम इसी तरह से मिक्स करेंगे क्योंकि अभी इसमें हमारा अंडा वगैरह इन सब चीज़ों का जो लिक्विड था उसमें मिक्स करते रहेंगे। फिर हमें ज़रूरत होगी तो हम इसमें दूध डालेंगे। आप देख सकते हैं अभी बैटर बहुत सूखा है तो अब इसमें दूध डालेंगे। दूध मैंने लिया है हाफ कप। एक साथ पूरा दूध नहीं डालेंगे, जितनी ज़रूरत होगी उतना हम डालते जाएँगे थोड़ा-थोड़ा करके। तो देखिए अभी और डलेगा इसमें, थोड़ा सा सूखा है अभी भी, तो मैंने अब दोबारा से इसमें डाल दिया है दूध।
अब इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। आप मिक्स करते वक्त इस बात का ख़ास ख्याल रखिएगा कि हमें इसे एक ही तरफ मिक्स करना है, उल्टा सीधा बिल्कुल भी मिक्स नहीं करेंगे। अगर हम उल्टा सीधा मिक्स करेंगे तो फिर हमारा जो केक है उसमें अच्छी जाली नहीं आएगी, केक में अच्छे से केक राइस नहीं होगा। तो देखिए ये हमारा बैटर बनकर तैयार हो गया। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, हमें इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए थी। तो ये बनकर तैयार हो गया है। और दूध जो था वो सिर्फ एक टेबल स्पून बचा है, यानी कि एक बड़े चम्मच तक ही दूध बचा था हाफ कप में, पूरा दूध लग गया है बाकी का। तो यहाँ पर मैंने लिया है केक टिन, इसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे हम जो हमने बैटर बनाया था वो डालेंगे। देख सकते हैं इसकी कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी है, बस हमें इसी तरह की चाहिए। तो सारा बैटर मैं इसमें डाल दूंगी। ये मैंने सारा बैटर डाल दिया है। अब इसको टैप कर लेंगे, करीब चार से पाँच बार टैप करेंगे ताकि इसके अंदर जितनी भी एयर बबल्स हों वो निकल जाएं। तो अब इसको हम बेक करेंगे। इसके लिए देखिए मैंने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में स्टैंड लगा कर रख दिया था। इसको प्री हीट कर लिया मैंने पहले ही करीब दस मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पर इसको बेक कर लेंगे करीब thirty to thirty five minute के लिए। अब थर्टी फाइव मिनट हो चुके हैं तो मैं अब आपको खोल कर दिखाती हूँ। देखिए केक कितनी अच्छी तरह से राइस हो गया है। गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब मैं आपको चाकू से दिखाती हूँ। देखिए चाकू क्लीन आया है, इसका मतलब है कि केक अंदर तक बेक हो चुका है। तो अब इसे ठंडा कर लूँगी मैं। ऐसे ही करीब पाँच सात मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया था। इसके किनारों को चाकू की मदद से हटा देंगे, फिर उसके बाद हम इसको डिमोल्ड करेंगे। इसके लिए मैंने ये रैक लिया है, मैं इस पर उल्टा करके रखेंगे और हल्के हाथ से टैप करते हुए इसको निकाल लेंगे। कितनी आसानी से ये डिमोल्ड हो गया है, आप देख सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी जाली आई है केक में। केक बहुत ही अच्छा बना है, बहुत सॉफ्ट है। अब इसको ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। दोनों तरफ से पलट के ठंडा कर लूँगी, दोनों साइड से। तो पूरी तरह से ठंडा करने के बाद ये देखिए केक पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। तो अब इसको हम डेकोरेट करेंगे, यानी कि इसकी आइसिंग करेंगे। तो उसके लिए हम लेंगे एक केक टेबल। अक्सर हमारे पास नहीं होती है, मेरे पास भी नहीं है, मैं उस तरह से आपको बता रही हूँ। तो उसके लिए लेंगे हम ये गिलास, और गिलास का हम ये पीछे का हिस्सा यूज़ करेंगे और लेंगे एक थाली। थाली को इस तरह से बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे, इस तरह से करेंगे तो बैलेंस नहीं बनेगा, और इस तरह से करेंगे इसको पलट के रखेंगे तो आप देखेंगे कितने आराम से रोटेट हो रही है ये। तो हमें इस तरह से यूज़ करना है थाली को, और इसका ये ऊपर का हिस्सा है, ये यूज़ करेंगे हम केक के आइसिंग के लिए। ये देखिए केक इस पर कितने आराम से रख गया। बस आपको थोड़ा सा ख्याल रखना है करते वक्त कि कहीं भी ये डिसबैलेंस ना हो जाए, और कुछ नहीं। इसके अलावा बहुत अच्छे से हो जाती है आइसिंग। मैं आपको अभी करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए पहले मैं केक को इक्वल कर रही हूँ, ऊपर का पार्ट को हटा दूँगी ताकि केक इक्वल हो जाए। एक आप चाहें तो इसको थ्री पार्ट में भी काट सकते हैं, लेकिन मैं इसे सिर्फ दो पार्ट्स में काटूँगी। और आपको काटने के लिए भी ना, जैसे ये आड़ा टेढ़ा बिल्कुल भी नहीं होगा। बहुत ही अच्छा तरीका मैं बताऊंगी आपको। आपको सिर्फ ये देखिए, चाकू की नोक से मैं साइड से बस किनारियों से उसका हल्का सा कट लगा रही हूँ। इसके बाद मैंने ये धागा लिया है और धागे को इसमें फंसा कर और दोनों धागों को एक साथ पकड़कर आप आराम से खींच दीजिए तो बिल्कुल इक्वल एक साइज़ के दोनों पार्ट्स कटते हैं, ना ही कहीं से मोटा ना ही कहीं से पतला, इक्वल करते हैं। देखिए बिल्कुल इक्वल कट गया है। अब मैं सिरप बनाऊंगी। तो सिरप बनाने के लिए मैंने लिया है वन टीस्पून कोको पाउडर और वन टीस्पून पाउडर शुगर। इन दोनों चीज़ों को पानी डालकर इसका घोल तैयार कर लेंगे, शुगर सिरप तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो इस, इसकी जगह कोको पाउडर की जगह कॉफ़ी भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप ये चीज़ मत डालिएगा, ना ही कॉफ़ी ना ही कोको पाउडर, सिर्फ चीनी के साथ पाउडर शुगर को घोलकर उसका शुगर सिरप बनाकर वो डाल दीजिए। ये सिरप लगाना बहुत ज़रूरी है, इससे केक में मॉइस्चर आता है और केक बहुत ही अच्छा हो जाता है और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है अंदर से। तो पहले हम पूरे केक को मॉइस्चर कर लेंगे। पूरे केक पर लगाना है, साइड पर खासकर इसकी किनारियों पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लगाना। तो मैंने पूरे में लगा लिया है। अब इसके ऊपर मैं आइसिंग करूँगी। ये मैंने डाली है चॉकलेट गनाश। तो आप देख सकते हैं मैं ये चॉकलेट गनाश लगा रही हूँ। इसको लगाने के लिए मैंने सिर्फ बटर नाइफ़ लिया है, मेरे पास आइसिंग नाइफ़ नहीं है और मैं आप लोगों को वही दिखा रही हूँ कि इस तरह से भी आप लोग बना सकते हैं। तो मैंने आइसिंग नाइफ़ से लगा लिया है, सॉरी आइसिंग बटर नाइफ़ से आइसिंग कर लिए। तो मैंने इसके ऊपर दूसरा पार्ट रख दिया है और उस पर भी मैंने सिरप लगा दिया था। अब गनाश लगा देंगे। गनाश की अगर आपको रेसिपी नहीं पता है कैसे बनाना तो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। चौ मैंने बनाया था चॉकलेट गनाश स्क्वायर, उसमें मैंने गनाश बनाई थी, तो उसकी रेसिपी आपको वहाँ से मिल जाएगी। और इसको बनाने के बाद आप अच्छे से फ्रिज में चिल्ड करके जब यूज़ कीजिएगा तो आप देख सकते हैं इस केक टेबल की कितने अच्छे से मतलब काम कर रही है ये घर घर की बनी हुई केक टेबल। हमें ज़रूरत नहीं कि हमारे पास सामान नहीं है तो हम नहीं कर सकते। अगर आप बनाना चाहते हैं, आप वाकई में आपको मन करता है कि मैं घर में बनाऊँ ये चीज़ें, तो आप ज़रूर बना सकते हैं। देखिए ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जिसका कोई हल नहीं है। अभी देखिए मैंने इसको डेकोरेट करने के लिए थोड़े से चोको चिप्स डाल दिए थे, देखने में कितना अच्छा लग रहा है। मैंने इसमें पाइपिंग बैग का यूज़ नहीं किया, मेरे पास है, पर मैं आप लोग को उस तरह से दिखा रही हूँ कि अगर आपके पास नहीं है तो आप किस तरह कर सकते हैं। अब इसको फ्रिज में रख देंगे करीब दो घंटे के लिए, ताकि अच्छी तरह से सेट हो जाए। जो इसके ऊपर की आइसिंग है चॉकलेट गनाश, ये अच्छे से सेट हो जाए। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। ये मैं दो घंटे के बाद हमने कट किया था, मैंने आपको शुरू में भी दिखाया है कटा हुआ। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और इसका फीडबैक हमसे ज़रूर शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़।